Hello everyone, today we will start NCERT class second English book Curlylocks and the Three Bear lesson number 12. Okay, आज हम पढ़ेंगे lesson 12 Curlylocks and the Three Bears. Once there was a girl with curly hair. Once there was a girl, एक बार एक लड़की थी विथ कर्ली हेयर, जिसके कर्ली हेयर थे। कर्ली हेयर मीन्स घुंघराले बाल थे। Her name was Curlylocks. उसका नाम क्या था? Curlylocks. One day she went into the forest near her house. One day, एक दिन, she went, वह गई, into the forest. Forest means जंगल, जंगल में गई, नियर हर हाउस, उसके घर के पास में, उसके घर के पास में जंगल था, उस जंगल में वह गई। She saw a cottage, वहाँ उसने क्या देखा? एक कॉटेज। कॉटेज मीन्स होती है कुटिया या झोपड़ीनुमा घर। She saw a cottage, उसने वहाँ एक कॉटेज देखा। कर्ली लॉक्स नाम की गर्ल थी, उसके हेयर कर्ली थे और वह एक जंगल में गई जो कि उसके घर के पास में था, और उस जंगल में उसने एक कॉटेज देखा, एक कुटिया देखी। Is anybody in? She asked. She asked मतलब उसने पूछा, इज़ एनीबडी इन, क्या कोई अंदर है? देयर वॉज नोबडी, वहाँ नोबडी मीन्स कोई नहीं था। देयर वॉज नोबडी, वहाँ कोई नहीं था। The bear family lived in the cottage. Bear family means जो बियर की फैमिली थी, बियर मीन्स भालू, तो भालू की जो फैमिली थी वो उस कॉटेज में, उस कुटिया में रहती थी। They had gone for a walk, वह कहाँ किस लिए गए हुए थे? दे हैड गोन, वो गए हुए थे, फॉर अ वॉक, वह वॉक पे या घूमने के लिए गए हुए थे। Curlylocks went in, Curlylocks अंदर गई। She wanted to see who lived there. She wanted to see, वह देखना चाहती थी, हु लिव्ड देयर, वहाँ कौन रहता था। कर्ली लॉक मीन्स वो कर्ली लॉक थी, वह कॉटेज के अंदर चली गई और वह देखना चाहती थी कि उसके अंदर कौन रहता है। She saw three bowls of porridge on the table. She saw, उसने देखा, थ्री बोल्स, तीन बोल्स मीन्स होता है कटोरा या प्याला, तीन प्याले रखे थे या कटोरे रखे थे। और पॉरिज, पॉरिज मीन्स होता है हलवा भी बोल सकते हैं, दलिया भी बोल सकते हैं, खिचड़ी भी बोल सकते हैं, इसे बोलते हैं पॉरिज। जो नाश्ता होता है ना सुबह का ब्रेकफास्ट, उसे हम पॉरिज भी बोलते हैं, ठीक है। She saw three bowls of porridge on the table. उसने टेबल पर क्या देखा? तीन बॉल्स थे और तीनों बॉल्स में क्या रखा था? पॉरिज रखा था। There was a big bowl for Papa Bear. वहाँ पर एक बड़ा बॉल था, किसके लिए? पापा बियर के लिए। A A middle size bowl for mama bear और जो मिडिल साइज़ का, ना तो बहुत बड़ा, ना छोटा, मिडिल साइज़ का बियर बॉल था, वो किसके लिए था? मम्मा बियर के लिए था। And a tiny little bowl for a baby bear और एक छोटा सा बॉल था, वो किसके लिए था? बेबी बियर के लिए था। ओके मतलब वहाँ तीन बॉल थे और तीनों बॉल में पॉरिज रखा था। फ़र्स्ट बॉल जो था वो बड़ा था, बिग बॉल वो पापा बियर का था, मिडिल वाला मम्मा बियर के लिए था और स्मॉल सबसे छोटा साइज़ का जो था वो किसके लिए था? बेबी बियर का था। Curlylocks was hungry. Curly lock को बहुत तेज भूख लगी थी, हंग्री मीन्स भूखा। तो कर्ली लॉक्स को भूख लगी थी या वो बहुत भूखी थी। She ate the porridge from the big bowl. उसने क्या किया? बिग बॉल, बड़े वाले बॉल में से पॉरिज को खाया। It was very hot, वह बहुत गर्म था। पहले उसने क्या किया? बिग बॉल में से पॉरिज को खा लिया और वह बहुत गर्म था। She ate from the middle size bowl. फिर उसने क्या किया? अब उसने मिडिल साइज़ के बॉल में से खाया। It was too cold, वह बहुत ठंडा था। She ate from the tiny little bowl. She ate, अब उसने खाया from the tiny little bowl, छोटे वाले बॉल में से। It was just right, वह बिल्कुल सही था। Curlylocks ate up all the porridge. Curly lock खा गई, ऑल the porridge means पूरा पॉरिज खा गई, पूरा हलवा या पूरी खिचड़ी वो खा गई। Then she went to the bedroom. Then तब she went वह गई into to the bedroom, bedroom में गई वो। There was a big bed for papa bear, वहाँ पर एक बड़ा बेड था जो पापा बियर का था। A middle size bed for a mama bear, middle size का बहुत बड़ा भी नहीं और छोटा भी नहीं, मिडिल साइज़ का जो बेड था वो मम्मा बियर के लिए था। And a tiny little bed for baby bear, और छोटा छोटा वो था बेड, वो किसके लिए था? बेबी बियर के लिए था। The big bed was very hard, big bed जो था वो बहुत हार्ड था, बहुत सख्त था। जो बड़ा वाला बेड था वो बहुत सख्त था। The middle size bed was too soft, और जो मिडिल साइज़ का बेड था वो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट था। But the tiny little bed was just right, लेकिन जो छोटा सा लिटिल बेड था वह बिल्कुल सही था। मीन्स जो पापा बियर का बेड था वो बहुत ज़्यादा सख्त था, बहुत ज़्यादा सख्त गादी थी उसके ऊपर बेड पे, और जो मिडिल साइज़ का बेड था वो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट था, उस पर भी मज़ा नहीं आ रहा था कर्ली लॉक्स को सोने में। तो कर्ली लॉक्स को कौन सा वाला ठीक लगा? सबसे छोटा little bed was just right, जो सबसे छोटा बेड था वो बिल्कुल सही था। Curlylocks fell asleep in the tiny little bed, तो कर्ली लॉक्स ने क्या किया? उस छोटे वाले लिटिल बेड पर वो जाकर सो गई। The bear family come back, अब बियर फैमिली वापस से आई।
Somebody ate my porridge, shouted Papa Bear in his big gruff voice. Gruff means होता है बहुत सख्त या रूखी आवाज़, ठीक है। तो somebody ate my porridge, किसी ने मेरा पूरा पॉरेज खा लिया है। Shouted Papa Bear, Papa Bear जोर से चिल्लाए in his big gruff voice, उनकी बहुत मोटी आवाज़ में वो चिल्लाए कि किसी ने मेरा पूरा पॉरेज खा लिया है। Somebody ate my porridge too, कोई मेरा भी पॉरेज खा गया है। Said mama bear, mama bear ने कहा किसी ने मेरा भी पूरा पॉरेज खा लिया है। Somebody finished all my porridge, said baby bear in his tiny little voice. Somebody finished all my porridge, किसी ने मेरा पूरा ही पॉरेज खा लिया है। मीन्स पापा मम्मा बियर का तो उसने खाया था, पापा बियर का बहुत ज़्यादा गर्म था, मम्मा बियर का थोड़ा ठंड, बिल्कुल ठंडा था, पर जो बेबी बियर का था वो बिल्कुल सही था। तो उसने Curlylocks ने पूरा फिनिश कर दिया था बेबी बियर का पॉरेज। तो किस बेबी बियर ने क्या कहा, somebody finished all my porridge, किसी ने मेरा पूरा ही पॉरेज फिनिश कर दिया है। In his tiny little voice, उसने अपनी बिल्कुल पतली आवाज़ में ऐसा बोला। The bear family went to the bedroom. अब बियर फैमिली कहाँ गई? बेडरूम में गई। Somebody slept in my bed, shouted Papa Bear in his big gruff voice. Somebody slept, कोई मेरी, कोई मेरे बेड पर सोया था, इस तरीके से चिल्लाए Papa Bear big gruff voice में, मतलब बहुत ज़्यादा रूखी सख्त आवाज़ में वो जोर से चिल्लाए। Somebody slept in my bed too, कोई मेरे बेड पर भी सोया था। Said mama bear, mama bear ने बोला कि कोई मेरे बेड पर भी सोया था। Somebody is sleeping in my bed, said baby bear in his tiny little voice. और वो जो छोटा वाला बेबी बियर था वो प्यारी सी पतली सी आवाज़ में बोला कोई मेरे बेड पर सो रहा है। इस तरीके से उसने ऐसा बोला। Curlylocks woke up, Curlylocks एकदम से उठ गई। She saw the three bears, उसने उन तीनों बियर्स को देखा। She jumped down, वह नीचे उतरी and ran out to cottage as fast as she could, and ran out, और वह वहाँ से भाग गई। ऑफ the cottage, cottage में कुटिया, कुटिया में से वह भाग गई। As fast as she could, इतनी तेज़ भाग गई जिससे कि वो भाग सकती थी, उतना तेज़ दौड़ी वो और वह भाग गई। न्यू वर्ड्स देखते हैं। कर्ली, कर्ली मीन्स घुंघराले, कॉटेज, कॉटेज यानी कुटिया, बॉल, बॉल मीन्स प्याला, पॉरेज यानी हलवा या खिचड़ी, एंड हंग्री मीन्स भूखा। Students, here your chapter has been finished and I think you understand it. Thank you.